अस्सलाम दोस्तों, आपका फिर से मैं स्वागत करता हूं आपके अपने यूट्यूब चैनल कतर खबर यूट्यूब चैनल पे। तो साथियों, आज की वीडियो में सबसे पहली जो खबर आ रही है, Amir lays foundation stone for Ras Laffan petrochemical complex. साथियों, कतर में एक बहुत ही बड़ी दोस्तों प्रोजेक्ट पे काम होने वाला। जो भाई लोग हमेशा मुझसे ये पूछते हैं कि भाई कतर में कोई प्रोजेक्ट का काम नहीं हो रहा है, New Project का काम ओपन नहीं हो रहा है, वहाँ पे नई वर्करों को, को काम नहीं, तो भाई मैं आपको बता दूँ, कतर के आमिर के तरफ से कल के दिन वहाँ पे उसकी बुनियाद रखी गई, यानी फाउंडेशन को रखा गया, जो कि साथियों ये है Amir lay foundation stone for Ras Laffan, एक रास लफन पेट्रोकेमिकल कॉम्प्लेक्स दोस्तों बनाया जा रहा है। तो भाइयों, आप लोग को जो मन में हमेशा सवाल ये रहता है कि भाई कतर में काम नहीं है, वीज़ा नहीं निकल रहा है, तो ये दोस्तों खबर सुनने के बाद आपको यकीन हो गया होगा कि ये बिल्कुल ये सब अफवाहें होती हैं। कतर में काम अभी भी हो रहा है, उसी तरह से हो रहा है और नई नई काम भी वहाँ पर लगातार होती जा रही हैं। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों आ रही एजुकेशन मिनिस्टर की तरफ से आ रही है। Education minister release student safety guidelines for private school and kindergarten. Ministry of education की तरफ से साथियों एक सेफ्टी गाइडलाइंस जारी किया गया है प्राइवेट स्कूलों में और किंडरगार्टन स्कूलों में। तो ministry of education higher education जिसे एम ओ एच ई कहा जाता है, private education affair sector release study school activity guide 2024, इसमें प्राइवेट स्कूल भी शामिल है और किंडरगार्टन स्कूल भी इसमें शामिल है। बहुत तरह के दोस्तों इंस्ट्रक्शन दिया गया है, जैसे कि guide cover instruction on the child security safety, यानी दोस्तों बच्चों की सिक्योरिटी और सेफ्टी को ध्यान देते हुए स्कूल बस को और स्कूल सुपरवाइजर को ये सब रिस्पॉन्सिबिलिटी वगैरह जो है वो दी गई हैं। तो ये सब चीज़ों का आपको वहाँ पे आपको अब, अब वहाँ पे ध्यान दिया जाएगा स्कूलों के तरफ से बच्चों बच्चों के प्रति। अब साथ ही बहुत सारे वहाँ पे गाइडलाइन जारी किए गए हैं, इसमें मैं एक एक करके बताने लगूँ तो ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा लंबी हो जाएगी। अगली खबर की ओर साथियों चलते हैं। अगली खबर दोस्तों आ रही है Kuwait Emir arrives at Hamad international airport. साथियों, कतर और कुवैत के रिश्ते हमेशा से अच्छे रहे हैं और इधर कुछ ज़्यादा ही अच्छे हो गए हैं। जैसा कि आपको मैंने बताया था, कुवैत में नेशनल डे के दौरान कतर में बहुत सारे जगहों पे इसका सेलिब्रेशन देखने को मिला, जिसको लेकर कुवैत के आमिर जो है हमद इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे उनका फ्लाइट लैंड किया गया और कुवैत के आमिर और कतर के आमिर दोनों के बीच में मुलाकात हुई। जैसा कि खबरों को आप पढ़ सकते हैं, आमिर शेख तमीम बिन अल थानी मीटिंग आमिर दीवान आमिर of easterly state Kuwait H S Sheikh Mishal Al Ahmad Al Jaber Al Sabah साहब, दोनों के बीच में दोस्तों मुलाकात हुई और अलग अलग मुद्दों पे दोनों के रिश्तों के सुधारने के लिए ये सब चीज़ों में बातें की गई। साथ ही वीडियो के में जो फोटो देख रहे हैं, साथ ही फोटो देख के आपको समझ में आ ही गया होगा इस किस मुल्क का ये हालात हो सकता है। तो साथ ही आप ये फ़िलिस्तीन की दोस्तों ये नज़ारा है। साथ ही बता दूँ, कल के दिन 24 घंटा के अंदर लगभग 100 लोगों की मारे जाने की खबर निकल कर अभी तक आ रही है। गाज़ा के हेल्थ मिनिस्ट्री की तरफ से ऑफिशियल ये अनाउंसमेंट किया गया। तो साथ ही कुछ खबरें थी, अपडेट्स थी जो कतर से आ रही थी, मैंने अब तक शेयर किया। मिलता हूँ साथ ही नेक्स्ट वीडियो पे। जय हिंद एंड टेक केयर।